Lubna Ki Rasoi में आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी मार्केट स्टाइल छोले मसाला की रेसिपी। ये रेसिपी को जब आप घर पे ट्राई करेंगे तो आपके जो छोले हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मार्केट स्टाइल के बनेंगे। तो फिर चलिए हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी से वाइट चने लिए हैं, इसे काबुली चना भी कहते हैं। इसे मैं अच्छे से दो तीन बार साफ़ पानी से धो लूँगी और आठ घंटे के लिए इसे भिगो के रख दूँगी। जब भी आप चने बनाएं इसे अच्छे से धोकर कम से कम आठ घंटे के लिए इसे भिगो के रख दें, तभी अच्छे से फूल जाते हैं। आठ घंटे के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे चने कितने अच्छे से फूल गए हैं। यहाँ पर मैंने एक साफ कपड़े का पीस लिया है और उसमें वन टीस्पून चाय पत्ती डाल रही हूँ। चाय पत्ती डालकर अच्छे से गांठ बांध दी है। यहाँ पर मैं एक दो गांठ और लगा देती हूँ, हमारी पोटली तैयार है। जब मैं छोलों को उबालूंगी इस पोटली को उसमें डाल दूँगी, इससे हमारे छोलों में एकदम मार्केट जैसा कलर आएगा। यहाँ पर मैंने अपने फूले हुए वाइट चनों को रोबोकूक के बर्तन में डाल दिया है। एक कटोरी वाइट चने लिए थे मैंने, इसीलिए यहाँ पर मैं तीन कटोरी पानी ऐड कर रही हूँ उबालने के लिए। जो हमने चाय पत्ती की पोटली बनाई थी उसे मैं डाल देती हूँ और एक टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। अब हम अपने छोलों को प्रेशर कुक करेंगे। उसके लिए यहाँ पर मैंने रोबोकूक को मीडियम प्रेशर पर 25 मिनट के लिए सेट कर दिया है। छोले का मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैं दो मीडियम साइज़ की प्याज ले रही हूँ, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ले रही हूँ। इन्हें मैं रफली चॉप करके मिक्सर ग्राइंडर में फाइन पीस लूँगी। प्याज और टमाटर दोनों को मैंने अलग-अलग करके पीसा है। यहाँ पर मैंने प्याज पीस लिया, आप देख सकते हैं, और टमाटरों को भी मैंने अलग पीस के रख लिया है। यहाँ पर मैंने वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है, वन एंड हाफ टी स्पून धनिया पाउडर है, ढाई टीस्पून छोले मसाला पाउडर है। आप किसी भी ब्रांड का छोले मसाला पाउडर ले सकते हैं। वन थर्ड टी स्पून हल्दी पाउडर है और दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है। थोड़ी सी यहाँ पर मैंने कसूरी मेथी ली है, ये वन एंड हाफ टी स्पून के करीब है। गरम मसालों में यहाँ पर मैंने दो तेज पत्ता लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा है, एक बड़ी इलायची है, दो छोटी इलायची है, तीन लौंग है और वन टीस्पून साबुत ज़ीरा है और दो सूखी लाल मिर्चें भी मैं ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने इंडक्शन के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है। ऑयल के गर्म होने पर मैं इसमें खड़े गरम मसाले डाल दूँगी। अब हम अपने खड़े गरम मसाला को एक दो मिनट तक फ्राई करेंगे। एक दो मिनट के बाद मैं इसमें अपनी पिसी हुई प्याज को ऐड कर देती हूँ। अभी मैं प्याज को सिर्फ दो से तीन मिनट तक फ्राई करूँगी। प्याज का कलर बस हल्का सा चेंज हो, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है।
प्याज को दो से तीन मिनट तक फ्राई करने के बाद अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। इसे भी मैं दो से तीन मिनट तक फ्राई करूँगी ताकि इसकी जो कच्ची स्मेल है वो निकल जाए। अब मैं सूखे मसाले ऐड कर देती हूँ, जिसमें मैं हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देती हूँ, धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ और छोले मसाले का जो पाउडर है वो मैं ऐड कर रही हूँ। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे भी मैं कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई करूँगी ताकि जो हमारे सूखे मसाले जो हमने अभी ऐड किए हैं वो भी अच्छे से पक जाएंगे। सूखे मसाले ऐड करने के बाद हमने जो टमाटरों का फाइन पेस्ट बनाया था उसे मैं ऐड कर देती हूँ और सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। हमें इसे अच्छे से भुनना है जब तक इसमें से ऑयल नज़र ना आने लगे। अब मसालों में मैं हाफ टी स्पून नमक ऐड कर रही हूँ और कसूरी मेथी को भी डाल देती हूँ। अब मैं अपने मसाले को भूनूंगी जब तक इसमें से ऑयल नज़र नहीं आने लगता। अगर आप गैस में बना रहे हैं तो गैस की आंच को मीडियम कर दें और इसे अच्छे से भूनें, बीच-बीच में चलाते रहें। यहाँ पर मैंने इंडक्शन की आंच को मीडियम कर दी है। अब मैं इन्हें अच्छे से भूनूंगी। आप यहाँ देख सकते हैं ऑयल हमारा नज़र आने लगा है। जो हमारा मसाला है बहुत अच्छे से भुन गया है। इसे भुनते हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं और मीडियम आंच पर मैंने इसे भुना है। रोबोकूक को मैंने 25 मिनट के लिए सेट किया था, उसका प्रेशर निकल चुका है। चनों को यहाँ पर मैं देख लेती हूँ ये कितने अच्छे से उबल गए हैं। आप देख सकते हैं जो हमारे चने हैं वो एकदम ही परफेक्ट उबल गए हैं। जो हमने चाय पत्ती की पोटली डाली थी उसे भी मैं निकाल लेती हूँ। अगर आप कुकर पर इसे प्रेशर कुक कर रहे हैं तो दो सीटी के बाद 20 मिनट तक इसे लो आंच पर रख के उबालें। अब मैं अपने भुने हुए मसाले में उबले हुए छोलों को ऐड कर रही हूँ। ऐड करने के बाद मैं सभी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पर मैं जो उबालने के टाइम पे मैंने पानी ऐड किया था उसे मैं अपने मसाले में ऐड कर रही हूँ। आपको जितनी पतली और थिक ग्रेवी चाहिए है आप इस पानी को डालकर अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन आप इसी पानी का इस्तेमाल कीजिए जो हमने उबालने के टाइम पे इस्तेमाल किया था। आप देख सकते हैं जो हमारी ग्रेवी है वो मार्केट जैसी थिक है। आप छोले की इस रेसिपी को ट्राई करेंगे, आपकी जो छोले की सब्ज़ी है वो एकदम ही मार्केट स्टाइल की बनेगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब यहाँ पर मैं वन टीस्पून के करीब अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है आप चाट मसाला डाल सकते हैं, इमली डाल सकते हैं, इमली का रस निकाल के डाल सकते हैं। इससे जो आपके छोले बनेंगे वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे।
अब लास्ट में मैं एक स्पेशल बघार डालूँगी, जिसके लिए मैंने गैस के ऊपर एक पैन चढ़ा दिया है और उसमें एक चम्मच घी ऐड कर रही हूँ। घी के गर्म होने पर यहाँ पर मैं एक इंच अदरक का टुकड़ा है, जिसे मैंने स्लाइस कट कर लिया है, वो ऐड कर देती हूँ। वन फोर्थ टी स्पून हींग ऐड कर रही हूँ। हरी मिर्चें हैं, जिसे मैंने लंबी लंबी स्लाइस कट कर लिया है, वो भी ऐड कर देती हूँ। सभी चीज़ों को अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। अदरक को ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, जैसे ही वो हल्का गोल्डन होना शुरू हो जाएगा, बस हमारा बघार तैयार हो जाएगा। हींग आप ज़रूर डालें, छोलों में हींग बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। अब मैं अपने बघार को छोलों में डाल दूँगी। बघार को डालने के बाद मैं इसमें चॉप की हुई हरी धनिया की पत्ती डाल रही हूँ। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो हमारे टेस्टी मार्केट स्टाइल छोले हैं, वो बिल्कुल रेडी टू सर्व हैं। आप इसे जीरा राइस के साथ, नान के साथ सर्व कर सकते हैं। आप हमारी रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Lubna Ki Rasoi चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। अपना ख्याल रखें। Bye bye.